नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 13 जुलाई 2019 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी दैनिक राशिफल लेकर। वार के स्वामी शनिदेव को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे आज के पंचांग की। आज शनिवार है, आषाढ़ मास शुक्ल पक्ष की आज द्वादशी तिथि है। अनुराधा नक्षत्र है जो कि सायंकाल चार बजकर के अट्ठाईस मिनट तक है और इसके पश्चात ज्येष्ठा नक्षत्र है। शुक्ल योग एवं बवकरण है। बात हो गई पंचांग की। चंद्रमा आज वृश्चिक राशि में है और अभिजीत मुहूर्त का समय आज ग्यारह बजकर के सैंतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के इकतीस मिनट तक होगा। राहुकाल का समय प्रातःकाल आठ बजकर के तीस मिनट से दस बजे तक रहने वाला है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी शुभ कार्य, नया कार्य आपको अभिजीत मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। यह अभिजीत मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। अभिजीत मुहूर्त में किया हुआ, प्रारंभ किया हुआ कार्य चिरकाल तक लाभ प्रदान करता है और राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। वास्तु, वास्तु की मामूली गड़बड़ी भी, खराबी भी हमें कष्ट में डाल देती है। हमारे घर में वास्तु को हम देवता कहते हैं, देवता ही है वास्तु। हमारा घर मंदिर है और मंदिर में अगर कोई खराबी आ जाए, विशेषकर आपके घर की खिड़कियां, आपके घर की खिड़कियां भी ग्रहों का प्रतिनिधित्व करती है। आज दिव्य महाप्रयोग में हम जानेंगे कि कहीं आपके घर में आपके बरकत में अगर वृद्धि नहीं हो रही है, आपका बरकत नहीं हो रहा है, आपका विकास बाधित है, घर के पुरुष परेशान हैं, घर की महिलाएं परेशान हैं, कहीं इसमें आपके वास्तु का हाथ तो नहीं, आपके घर में आपके वास्तु में बन रहे दोष का योगदान तो नहीं। दिव्य महाप्रयोग के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। सबसे पहले ग्रह की बात करें तो शुक्र, राहु और सूर्य मिथुन राशि में संचरण कर रहे हैं। मंगल और बुध कर्क राशि में युति बनाकर संचरण कर रहे हैं। वहीं गुरु और चंद्रमा युति बनाकर वृश्चिक राशि में संचरण कर रहे हैं। देवगुरु वक्री होकर के संचरण कर रहे हैं और चंद्र गुरु की ये युति गज केसरी योग का निर्माण कर रही है। वहीं शनि और केतु युति बनाकर धनु राशि में संचरण कर रहे हैं। शनिदेव वक्र होकर के संचरण कर रहे हैं। यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी दैनिक राशिफल तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं, उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में है वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर, जिस नाम से आप समाज में जाने जाते हैं, प्रचलित हैं, उसी नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं।
घर में दाहिने तरफ की जो खिड़कियां हैं वो सूर्य का प्रतिनिधित्व करती हैं और बाईं तरफ की जो खिड़कियां हैं, यानी दरवाजे से दा, बाईं, दाहिनी तरफ जितनी भी खिड़कियां होती हैं वो सब सूर्य का प्रतिनिधित्व करती हैं और दरवाजे से बाईं तरफ मुख्य द्वार की मैं बात कर रहा हूं या घर का मुख जिस दिशा में है उस तरफ की बात कर रहा हूं, जितनी भी खिड़कियां बाईं तरफ हैं वो चंद्रमा का प्रतिनिधित्व करती हैं। अगर आपके घर में दाहिनी तरफ की खिड़कियां खराब हो रही हों, बंद रह रही हों या उसमें जाले लग रहे हों, गंदगी हो, टूटा फूटा पड़ा हुआ हो, तो समझ लीजिए घर के पुरुषों का विकास अवरुद्ध हो जाएगा, वो बिल्कुल विकास नहीं कर पाएंगे, उनका विकास बंद हो जाएगा। तो अगर चाहते हैं कि घर के पुरुषों का विकास हो तो घर के दाहिने तरफ का दरवाजा, माफ करिएगा खिड़की, सदैव ध्यान में रखिए, उस खिड़की में कहीं कोई परेशानी न हो, खिड़की टूटी फूटी न हो या गंदा न रहता हो। ठीक बाईं तरफ की खिड़कियां, अगर घर की बाईं तरफ की खिड़की टूटी फूटी हो, कमजोर हो, उसमें दरार हो, दरार का प्रतिनिधित्व राहु केतु करते हैं, और याद रखिए कि उसमें दरार हो, टूटा फूटा हो, तो राहु और सूर्य, सीधी सी बात है ग्रहण, राहु और केतु और चंद्रमा ग्रहण क्या हो जाएगा? फिर उस अवस्था में घर की स्त्रियां रुग्ण रहने लगेंगी, विकास उनका नहीं होगा और घर में कोई ना कोई एक ऐसा पुरुष या एक संतति, एक लड़का ऐसा होगा जो निठल्ला बना रहेगा। निठल्ला का अर्थ है वो आश्रित रहेगा, कोई काम नहीं करेगा। यानी कि दाहिने तरफ खुलने वाली खिड़कियां और बाईं तरफ खुलने वाली खिड़कियां, दोनों को ठीक रखना होगा। इन पर प्रभाव सूर्य और चंद्रमा का होता है और अगर इसमें खराबी आई तो वहां पर राहु और केतु का प्रभाव आ जाएगा और फलस्वरूप घर का विकास अवरुद्ध हो जाएगा। तो अपने घर की खिड़कियों का ध्यान विशेष रूप से रखिए और नित्य उन्हें थोड़ी देर के लिए सही खोलिए अवश्य, विशेषकर प्रातःकाल, ताकि सूर्य का प्रकाश उन खिड़कियों से अंदर आ जाए। चलते हैं राशिफल की तरफ, बात करेंगे राशियों के क्रम में। पहली राशि मेष राशि। मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? देखा जाए तो आपकी राशि से चंद्रमा का संचरण आज अष्टम स्थान में है, सावधान रहना होगा। जरूरत पड़ने पर आज आपको सीनियर से मदद मिल जाएगी कार्यस्थल पर, बस अपने विचार साफ रखिए, मेहनत का पूरा नतीजा आपको मिलेगा, नए रास्ते मिलते चले जाएंगे और कार्यस्थल पर आज आपको अपनी जिम्मेवारियों को निभाने में पूरी तरह से ईमानदारी बरतनी होगी। काम पूरा हो जाएगा, कोई भी काम आज अधूरा नहीं रहने वाला है। कोई भी बड़ा फैसला करना अगर है तो किसी बड़े की राय से करिए, सलाह लीजिए, अपने मन से मत करिए। लव पार्टनर से आज आपको सरप्राइज मिल सकता है, परंतु दाम्पत्य जीवन में आज परेशानी की स्थिति दिखाई पड़ रही है। कोई ना कोई मतभेद हो जाए जीवन साथी के साथ, आपको धैर्य से काम लेना होगा। और जीवन साथी अगर चिड़चिड़ा व्यवहार भी कर रहा है, ऐसा व्यवहार कर रहा है जिससे मन में खिन्नता उत्पन्न हो, तब भी आपको धैर्य रखना होगा। समझ लीजिए परीक्षा की घड़ी है, बहस में नहीं पड़ना, बहस में पड़ने से बचिए, अन्यथा दाम्पत्य जीवन में परेशानी आएगी। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं, आज का दिन ठीक ठाक रहने वाला है, बहुत ज्यादा कोई परेशानी दिखाई नहीं पड़ रही है। बात अगर सेहत की करूं तो सेहत के मामले में आज आपको सावधान रहना चाहिए। आंखों में जलन, एसिडिटी और गैस्ट्रिक से संबंधित परेशानी आज आपको हो सकती है। एक काम करिएगा, स्नान के जल में 2 बूंद दूध का डाल दीजिएगा और फिर स्नान कर लीजिएगा। दुग्ध शांति का प्रतीक है। पूरे दिन शांति के साथ बीत जाएगा, पूरा दिन शांति के साथ रहेगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी। लकी अंक आपके लिए 8 है और लकी कलर है पीला। वृषभ राशि, वृषभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? रोजमर्रा के आपके जितने भी काम हैं, जो भी काम आज आपके रोजमर्रा के हैं, सब के सब आपकी मेहनत से और साथ ही साथ किसी न किसी के सहयोग से पूरे होते चले जाएंगे। पैसों को लेकर के धैर्य बनाना होगा, धैर्य रखना होगा। पैसों को लेकर के अगर आप परेशान हैं तो स्थिति में जल्द ही बदलाव की सूचना मिल रही है। ऑफिस में आज आपको कोई बड़ा काम दिया जा सकता है। हो सकता है किसी और के काम की जिम्मेवारी आपको मिल जाए क्योंकि वो व्यक्ति छुट्टी पर हो। करियर में कुछ बड़े फैसले लेने का समय है और आपको तैयार रहना होगा। जो भी फैसला आप लेंगे वो आपके लिए फायदेमंद सिद्ध होने वाला है और आज देखा जाए तो आपकी पूछ बढ़ने वाली है। हर कोई आपसे सलाह लेना चाहेगा। आज आपकी पुरानी समस्याएं खत्म हो जाएंगी। आज आपका मूड भी बहुत बढ़िया रहने वाला है और कार्यक्षेत्र में उन्नति की स्थिति दिखाई पड़ रही है। फायदा आपको मिलता हुआ दिखाई पड़ रहा है। नौकरी में बदलाव करने वाले हैं, कहीं नई नौकरी के लिए प्रयासरत हैं, ज्वाइन करने वाले हैं, तो कागजों पर गंभीरतापूर्वक पहले विचार कर लीजिएगा, मंथन कर लीजिएगा, तभी साइन कीजिएगा। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो कार्यक्षेत्र में नए कार्यों की शुरुआत होती हुई दिखाई पड़ रही है। नए लोगों से आज आपकी मुलाकात होती हुई दिखाई पड़ रही है और आपके संबंध सबके साथ मजबूत होता हुआ दिख रहा है। आज कोई बड़ी खरीदारी करने से बचना होगा, व्यर्थ के पैसे न गंवाइए। लव लाइफ के मामले में आज का दिन बहुत बढ़िया रहेगा। और दाम्पत्य जीवन की बात करूं तो जीवन साथी से प्रेम और सहयोग, सुख सब कुछ प्राप्त होगा। आज किसी सामाजिक कार्यक्रम में भी आज जीवन साथी के साथ आप शामिल होंगे।
और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो आज मेहनत थोड़ी ज्यादा रहने वाली है, अपेक्षाकृत परिणाम थोड़ा कम मिलेगा। सेहत की बात करें तो सेहत के मामले में आज आपके लिए दिन खुशखबरी लेकर के आ रहा है। बहुत बढ़िया दिन, ताजगी और स्फूर्ति बनी रहेगी। घी के दिए जलाइए, आनंद और मंगल मनाइए, कहीं कोई परेशानी नहीं। लकी अंक दो है आपके लिए और लकी कलर है पिंक। मिथुन राशि, मिथुन राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? जो भी आपके खास काम है, महत्वपूर्ण काम है, वो सब के सब पूर्ण हो जाएंगे। कब? जब आप प्लानिंग के साथ करेंगे तब। आज कोई ऐसी योजना बना सकते हैं आप जिससे आने वाले दिनों में आपको बड़ा लाभ हो। अगर आप नौकरी पेशा हैं तो अधिकारियों से आज आप पूरे दिन परेशान रहेंगे। व्यापारी वर्ग की बात करूं, दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है, बस आज आपको किसी को उधार नहीं देना होगा। आज वाहन चलाने में अगर तनिक भी लापरवाही आपसे हुई तो नुकसान के लिए तैयार रहिएगा। लव पार्टनर से सहयोग की संभावना पूरी तरह से। और दाम्पत्य जीवन की बात करूं तो जीवन साथी के साथ कहीं घूमने जाने की प्लानिंग आप करेंगे आज। और बात अगर विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो आपको बीती बातों को भूलकर पढ़ाई को नए सिरे से प्रारंभ करना चाहिए, ध्यान देना चाहिए, तभी आपको सफलता मिलेगी, तभी आपका दिन बढ़िया व्यतीत होगा। सेहत की बात करें तो सेहत के मामले में आज आपको थोड़ा सावधान रहना होगा। पुराने रोग आपको परेशान कर सकते हैं। काम करिए, थोड़ा सा आटा ले लीजिए, उसमें शक्कर मिला लीजिए और उसको चींटियों के जहां बिल इत्यादि दिखाई पड़े या घास में कहीं डाल दीजिए, चींटियां खा जाएंगी। लकी अंक आपके लिए एक है और लकी कलर है काला। कर्क राशि, कर्क राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? करियर में आगे बढ़ने की योजना आप बनाएंगे। कोई भी योजना बनाइए, एक बात तय है, उससे फायदा ही मिलेगा। करियर में आप बदलाव करने की सोच रहे हैं, बिल्कुल ठीक सोच रहे हैं। आज आपकी बुद्धिमत्ता, आपकी समझदारी आपको विशेष लाभ करवाएगी, फायदा दिलवाएगी। व्यापारी वर्ग की बात करूं, व्यापार के मामले में समय आपके लिए बिल्कुल अनुकूल दिखाई पड़ रहा है। जो भी, जाहिर सी बात है, आप जब भी कोई योजना बनाते हैं फायदे के लिए बनाते हैं, फायदे के लिए आपके द्वारा बनाई गई योजना सफल होने वाली है। हां, एक बात तय है, आज सायंकाल या तीन बजे के बाद समझ लीजिए थोड़ा संशयात्मक व्यापार में कंफ्यूजन की स्थिति पैदा होगी, लेकिन घबराइए मत। अपने जीवन साथी या जिसको आप अपना करीबी मानते हो, मित्र, माता पिता, उनसे बातचीत कीजिएगा, समस्या परेशानी दूर हो जाएगी। आज किसी के साथ अगर बहस में पड़ने की गलती करते हैं तो आप यूं समझ लीजिए कि अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारेंगे। लव लाइफ में आज आपको सावधान रहना होगा, क्योंकि कोई ऐसी बात जिसे आप गोपनीय रखना चाहते थे, हो सकता है अपने प्रेम संबंधों को गोपनीय रखना चाहते हो, ये आज उजागर हो जाएगी, लोग इसके बारे में जान जाएंगे।
बात दाम्पत्य जीवन की करें तो दाम्पत्य जीवन में सब कुछ सामान्य दिखाई पड़ रहा है। दाम्पत्य जीवन में कहीं कोई परेशानी, बल्कि ये कहूं कि अगर पूर्व से आ रही कोई परेशानी, कोई मतभेद था तो वो दूर हो जाएगी। विद्यार्थी वर्ग की बात कर लेते हैं। मन आपका पढ़ाई में लगता हुआ दिखाई पड़ रहा है। आज साथ पढ़ने वाले जो मित्र आपके हैं, विद्यार्थी हैं, उनसे भी आपको मदद मिल जाएगी। यानी आज के दिन विद्यार्थियों के लिए सफलता देने वाली है। सेहत की बात करें तो पेट के रोग आपको परेशान कर सकते हैं। मंदिर में जाकर के थोड़े से गुड़ का दान कर दीजिए, समस्या अगर कोई आएगी हल हो जाएगी। लकी अंक सात, लकी कलर गुलाबी। सिंह राशि, सिंह राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? तारीफ, सम्मान हर तरफ से आपके लिए। साथ वाले लोग आपको इज्जत की दृष्टि से देखेंगे, सम्मान की दृष्टि से देखेंगे। आज कार्यस्थल पर आपका सम्मान बढ़ा चढ़ा रहने वाला है। आपके लिए कम बोलना और ज्यादा सुनना बेहतर होगा। जब सम्मान मिल रहा हो तो सम्मान को सिर माथे पर रखना चाहिए, सिर माथे पर रखिए। आसपास के लोग आज आपसे हर मामले में राय लेंगे, आपकी बात आपसे पूछेंगे और जरूरत पड़ने पर आप उनकी मदद भी करिए। अधिकारियों से भी आपको मदद मिलेगी। आपको हर मामले में आज धैर्य रखने की आवश्यकता है। आज आप हर मामले में सफल ही होंगे। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो अचानक लाभ आपके लिए होता प्रतीत हो रहा है। पैसे और संपत्ति से जुड़ा कोई महत्वपूर्ण सौदा आज आपका हो सकता है, यानी पैसे को लेकर के कोई बातचीत हो जाए या कोई महत्वपूर्ण सौदा हो जाए। कोई भी बड़ा फैसला लीजिए, आप सोच समझ करके और विचार करके लीजिए, बड़ा लाभ होगा। प्रेम संबंधों की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। संबंध मधुर बनाने के लिए आपको कोशिश करनी चाहिए, सफलता मिलेगी। और बात दाम्पत्य जीवन की करें तो दाम्पत्य जीवन पूरी तरह से सुखद दिखाई पड़ रहा है। विद्यार्थी वर्ग की बात करें तो कड़ी मेहनत के बाद ही आपको सफलता मिलेगी, अतः पढ़ाई में ध्यान अधिक से अधिक लगाइए। और सेहत की बात करें तो सेहत को लेकर के सावधान रहना होगा। चोट चपेट या बॉडी पर कहीं कट लग सकता है, यानी कटने या छिलने का डर आज ज्यादा है। भगवान शिव के मंदिर में जाइए और उन पर थोड़ा सा दही अर्पित करिए, लाभ मिलेगा। लकी अंक आपके लिए पांच है और लकी कलर है ऑरेंज। कन्या राशि, कन्या राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? आज देखा जाए तो चंद्रमा की स्थिति गोचर में जो आपके लिए है वो बहुत अच्छी है। नए और उपयोगी काम की शुरुआत होने जा रही है। पिता के साथ संबंध मधुर होने जा रहे हैं। अगर उनमें यानी संबंधों में कहीं खटास है वो दूर हो जाएगी, संबंध सुधरेंगे, दोस्तों और भाइयों का सहयोग आपको मिलेगा। और आज का दिन कार्यस्थल पर देखा जाए तो दिन भर काम थोड़े ज्यादा रहेंगे, लेकिन आप हर काम को बड़ी आसानी, ऊर्जा और स्फूर्ति के साथ करेंगे। हर तरफ से वाहवाही आपके लिए आने वाली है, हर कोई आपकी तारीफ करेगा। मेहनत और भागदौड़ आज थोड़ी ज्यादा रहेगी, परंतु आपके सारे फैसले सही होने वाले हैं। अगर आप पार्टनरशिप में व्यापार करते हैं तो आज फायदा है।
एक बात और, आज कहीं पैसे का भुगतान करना है तो लापरवाही आप पर भारी पड़ेगी। फलस्वरूप पैसे के भुगतान में तनिक भी लापरवाही न हो, इस बात का ख्याल रखिए। और लव लाइफ की बात करूं तो पार्टनर की जरूरतों को समझना बहुत जरूरी है। आपका प्रेमी आपसे क्या चाहता है उसकी भावनाओं को समझिए, उसकी भावनाओं की कद्र करिए, तभी प्रेम संबंध दूर तक चल पाएगा। और बात अगर दाम्पत्य जीवन की करें तो जीवन साथी अगर आपसे नाराज है तो उसे मनाइए, आपको पहल करनी चाहिए। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो दोस्तों के साथ आज समय खराब करेंगे। हो सकता है आप पढ़ाई का मन आज चाह कर भी ना बना पाए, इधर उधर की चीजों में ही आज पूरा दिन आपका निकल जाएगा। ध्यान रखिएगा, क्योंकि आने वाला कल उसमें भी छुट्टी है, तो लगातार दो दिन की छुट्टी कतई उचित नहीं है। सेहत की बात करें तो सेहत को लेकर के आज आपको सावधान रहना होगा। जोड़ों में दर्द की शिकायत से आप, जोड़ों में दर्द की शिकायत रहेगी आपके लिए, इससे जोड़ों में दर्द की दर्द से आप परेशान रहेंगे। भगवान शिव के मंदिर में चले जाइए और जाकर के मिश्री का भोग लगाइए या मिश्री दान कर दीजिए। बाकी के दिनों में भी आप ही के प्रसाद से भगवान का भोग लगता रहेगा। लकी अंक तीन है और लकी कलर है पर्पल। तुला राशि, तुला राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? कोई नया ऑफर एक्सेप्ट करने के लिए आप तैयार हो जाइए। कैसा होगा ये ऑफर? बहुत फायदेमंद। कोई अच्छी खबर आज आपको मिलेगी। कार्यस्थल पर अपनी बातों से आप, अपने कार्यों से आप सबको इंप्रेस कर लेंगे। और राज की बात किसी से शेयर मत करिएगा, नहीं तो नुकसान होगा। और प्रेमी से मन की बात कहने के लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया है। लव पार्टनर आपकी पहल का बस इंतजार कर रहा है, आगे बढ़िए और पहल कीजिए। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन पूरी तरह से सुखद दिखाई पड़ रहा है। भावनाएं और संबंध नए स्तर पर पहुंच जाएंगे। पार्टनर आपको सहयोग और प्रेम दोनों ही देगा। आज आपको आपके पुराने कर्मों का फल, यानी ये कहें कि जो आपने कर्म, अच्छा कर्म किया, उसका नतीजा मिलेगा, उससे आपको लाभ मिलेगा। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो आज आपका शिक्षक आपसे पूरी तरह से संतुष्ट और खुश रहेंगे। सेहत की बात कर लें तो सेहत में वैसे तो कोई बहुत बड़ी समस्या नहीं है, परंतु अगर कहीं लंबी यात्रा पर आपको जाना है तो सावधान रहिएगा, क्योंकि यात्रा से आज आपको परेशानी होने वाली है। सावधान रहना होगा। यात्रा में सेहत आपकी खराब हो सकती है। भगवान शिव के मंदिर में जाइए आज और तीन बिल्वपत्र अर्पित करिए राम राम लिखकर। लकी अंक एक है और लकी कलर है नीला। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? व्यापार में कुछ नया कार्य करने का विचार आपके मन में आएगा। आपके दिमाग में कोई ना कोई प्लानिंग, कोई ना कोई आइडिया आज दिन भर चलता रहेगा। पैसों के मामले में आज आपका दिन बहुत बढ़िया है। यात्रा का संयोग बन रहा है और नौकरी बदलने की बात आज आपके सामने आ सकती है, या यूं कहें कि नौकरी में बदलाव की इच्छा कई दिनों से आप कर रहे थे, वो इच्छा आज बलवती हो जाएगी, क्योंकि आज आपके कार्यस्थल पर कुछ माहौल ऐसा बन जाएगा जिसके चलते आपको लगेगा नहीं अब दूसरे जगह ही चलते हैं। कार्यक्षेत्र में आज जहां भी आप रहेंगे सहयोग मिलेगा, साथ के लोग भी आपकी इस बात से सहमति रखेंगे कि अगर तुम बदलाव करना चाहते हो कर लो। किसी भी मामले में आज रिस्क मत लीजिएगा, धीरज रखिएगा और पैसे की व्यर्थ बर्बादी मत करिएगा। लव पार्टनर आपकी भावनाओं की अनदेखी आज कर सकता है, धैर्य रखना है, घबराना नहीं और पार्टनर के प्रति ईमानदार बने रहना है। जीवन साथी का रवैया आज आपको थोड़ा खिन्न करेगा, जीवन साथी का शक आप पर होगा जिससे आप थोड़े उदास होंगे। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं, जल्दबाजी में कोई फैसला मत लीजिए, पढ़ाई के लिए दिन बहुत बढ़िया है। और सेहत की बात करें तो सिरदर्द और थकान की अनुभूति आपको हो सकती है। एक काम करिएगा, घर से बाहर जाने से पूर्व एक चम्मच दही खा लीजिएगा, समस्या से मुक्ति मिल जाएगी। लकी अंक आपके लिए छह है और लकी कलर है क्रीम। धनुराशि, धनुराशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? यात्रा से आपको कोई बड़ा लाभ हो सकता है, आपका कोई बड़ा कार्य पूरा हो सकता है। जरूरी कार्य पूरा करने की कोशिश करिए, खुशी मिलेगी। परिवार का माहौल आज देखा जाए तो बहुत बढ़िया रहने वाला है। नौकरी और अपने निजी जीवन के बारे में कुछ अलग ही विचारधारा आजकल आपके मन में बन रही है। कामकाज भी ज्यादा आज आपके लिए रहने वाला है, लेकिन देखा जाए तो हर मामले में दिन ठीक ठाक, बस व्यापार में कोई जोखिम मत लीजिएगा, कोई भी जोखिम भरा फैसला लेने से बचिएगा, क्योंकि आज व्यर्थ के व्यय की संभावना ज्यादा है। किसी के भी साथ किसी भी तरह की जबरदस्ती न करें, वो चाहे आपका छोटा बच्चा ही क्यों ना हो। प्रेम संबंधों की शुरुआत नई शुरुआत हो सकती है, विवाह का प्रस्ताव आपको मिल सकता है, पुरानी चिंता समाप्त हो सकती है। और बात अगर विद्यार्थी वर्ग की करूं तो आज का दिन आपके लिए बहुत बढ़िया है, कम मेहनत में भी अच्छे परिणाम मिलने वाले हैं। सेहत की बात करें तो मन में आज शांति रहेगी, सेहत बहुत अच्छी रहने वाली है। आज एक काम करिए, सफेद वस्त्र जाकर के भगवान शिव के मंदिर में दान कर दीजिए, लाभ मिलेगा। लकी अंक आठ और लकी कलर है स्काई ब्लू। मकर राशि, मकर राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? लाभ लेकर के आ रहा है। दिन बहुत बढ़िया है आपके लिए, शुभ फल प्रदाता है आज का दिन। धन लाभ के संयोग बन रहे हैं और कार्यस्थल पर आज कामकाज थोड़ा ज्यादा रहने वाला है। लेकिन एक बात तय है, जो आपके साथ के लोग हैं पूरी तरह से उनकी सहानुभूति, उनका साथ, वो मदद करेंगे आपकी। पूर्व से आ रही कोई परेशानी आज सुलझ जाएगी। अपने स्वभाव में तनिक भी उग्रता का समावेश न होने दीजिए। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो लाभ की स्थिति आपके लिए बन रही है। निवेश के दृष्टिकोण से समय बहुत ही उत्तम है, लेकिन कहीं भी निवेश करिए, देख लीजिएगा कि कितना लाभ होगा, क्योंकि बड़ा लाभ का समय है और छोटे-छोटे लाभ के पीछे पड़े रह गए तो कई बार बड़ा हाथ से निकल जाता है, मौका बड़े का आप गंवा देते हैं।
आज बाहर का खाना मत खाइएगा, क्योंकि बाहर के खाने से सेहत पर असर पड़ जाएगी। दाम्पत्य जीवन बहुत सुखद और प्रेम संबंधों को और मजबूत बनाने की जरूरत है। पहल आप करिए, प्रेम संबंध और मजबूत होंगे। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो करियर में आगे बढ़ने का समय है। इंटरव्यू या परीक्षा में आज आपको सफलता मिलेगी। और सेहत की बात करें तो चोट लगने की संभावना है। पेट से संबंधित परेशानी आपको परेशान कर सकती है। घड़े में जल भर लीजिए और वो जल ले जाकर के नदी तट पर रख दीजिए। जल भर करके नदी तट पर रख दीजिए या जहां जल प्रवाहित हो रहा हो वहां घड़े में जल भर के ले जाकर के रख दीजिए, समस्या से मुक्ति मिलेगी। लकी अंक आपके लिए आज सात और लकी कलर है ग्रीन। कुंभ राशि, कुंभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है, किस प्रकार के लाभ आपको मिलेंगे, आइए देख लेते हैं। आज आप दिन भर उत्साहित रहेंगे, ऊर्जावान बने रहेंगे, कुछ नया करने की कोशिश करेंगे। आज आप अगर नया करने की कोशिश करते हैं तो आपको सफलता भी मिलेगी। पारिवारिक मामलों पर कोई स्थायी फैसला आज आपको लेना पड़ सकता है। कार्यस्थल पर आज आपके प्रस्ताव का चारों तरफ से समर्थन होगा और पदोन्नति के योग बन रहे हैं। किसी भी तरह के निवेश के लिए समय बहुत बढ़िया है अगर आप व्यापार करते हैं। आज देखा जाए तो बिना जानकारी किसी से कोई बात अगर कह दें, यानी सुनी सुनाई बात किसी और से कह दें, तो हो सकता है आपको शर्मिंदा होना पड़े। जीवन साथी के साथ संबंध मधुर बनाने का समय है। परिवार के सहयोग से आज आप किसी खास काम में सफल हो जाएंगे। और प्रेम संबंधों के लिए देखा जाए तो आज का दिन बहुत बढ़िया है। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो सफलता मिलने के संयोग बन रहे हैं। पढ़ाई में मन आपका खूब लगेगा, मेहनत होगी और उसका फायदा भी आपको मिलेगा। सेहत की बात कर लें तो आज दांत से संबंधित परेशानी या मुंह में छाले हो सकते हैं जिससे आप परेशान हो। मंदिर में कोई भी लाल रंग की वस्तु जाकर के दान कर दीजिए, लाभ मिल जाएगा। लकी अंक दो है और लकी कलर है केसरिया। मीन राशि, मीन राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है, किस प्रकार की स्थिति आज आपके लिए बन रही है, आइए देख लेते हैं। आज आपकी महत्वाकांक्षाएं थोड़ी बढ़ी रहने वाली हैं, ज्यादा रहेंगी, परंतु सफलता मिलने वाली है। पहल और कोशिश आपको करनी होगी, प्रयत्न करना होगा बार बार, तभी सफलता मिलेगी। अपने बारे में महत्वपूर्ण फैसला आज आपको खुद ही करना होगा, किसी और की राय उसमें मत लीजिए। ऑफिस में आज आपको पूरा महत्व सम्मान मिलेगा, इनकम और सेविंग दोनों होगी। व्यापार में नए ऑफर आज आपको मिल सकते हैं, भाग्य का पूरा साथ आपको मिलेगा। और आज आप निवेश करते हैं व्यापार इत्यादि में, यानी व्यापारी हैं, निवेश करते हैं, तो ये सोच लीजिएगा, ये देख लीजिएगा कि इससे कितने समय तक हमें लाभ मिलने वाला है। सोचा हुआ काम आज ही शुरू करना होगा। साथ के लोग जो भी होंगे उनसे मदद आपको मिलेगी। उत्साह, उम्मीद और आत्मविश्वास के दम पर हर तरह के जोखिम को लीजिए, हर समस्या को आप पार कर जाएंगे। खुद को जताने का, खुद को सिद्ध करने का इससे बढ़िया मौका नहीं मिलेगा। और किसी को लव प्रपोजल देना चाहते हैं तो आज प्रपोज करिए। दूसरों के भरोसे रह करके अगर काम करेंगे हार का मुंह देखना पड़ेगा। लव लाइफ में गलत फहमियां हो सकती हैं, एक ही बात पर मत अड़े रहिए, ये आपके लिए नुकसानदायक है। दाम्पत्य जीवन पूरी तरह सामान्य, व्यवस्थित, बढ़िया। विद्यार्थी वर्ग की बात कर लूं, सफलता आपको मिलने वाली है, मेहनत के नतीजे सामने आएंगे और आज आपकी सेहत थोड़ी कमजोर होगी, पेट से संबंधित परेशानी होगी, बाहर भोजन मत करिएगा और आज प्रातःकाल कौवे को रोटी दीजिए, लाभ मिल जाएगा। लकी अंक सात है और लकी कलर है सफेद। तो प्रिय दर्शकों, यह था मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।